नीतीश और लालू के बीच भले ही सीट बंटवारे पर पेच फंसी हो तो दूसरे तरफ BJP कम परेशान नहीं दिख रही है। BJP अपने संभावित सहयोगियों को लेकर संशय में है। अब प्रयास शुरू हो गया है। चूड़ा दही के भोज खत्म होने के साथ ही शुभ संकेत मिलने लगा। इसके बाद बिहार से कई दिग्गज नेता जो BJP में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, BJP के साथ चुनाव लड़कर जीत का सपना देख रहे हैं, वो भाजपा के नेताओं के साथ बैठकर सीट के मुद्दे पर समझौता की पहल कर रहे हैं। आपको बता दें कि chirag paswan के साथ साथ उनके चाचा पशुपति पारस और upendra kushwaha के साथ जीतन राम मांझी, इन चार नेताओं के साथ मुकेश सहनी को लेकर भी BJP में चर्चा चल रही है। chirag paswan और पशुपति पारस को कितनी सीटें इस बार मिलेगी, इस बात को लेकर जो BJP खेमे में चर्चा है, जो बातचीत का तरीका है, upendra kushwaha और जीतन राम मांझी इनको कितनी सीटें मिलेगी, इन तमाम बातों को लेकर जिस तरीके से पटना से लेकर दिल्ली तक मंथन चल रहा है, उस मंथन के बीच से जो जानकारी हमारे पास हमारे सहयोगी लेकर आ रहे हैं उससे हम चर्चा करते हैं। हमारे साथ तेज प्रताप हैं, BJP बीट को देख रहे हैं काफी दिनों से, इनसे समझते हैं कि आखिरकार भाजपा में इतनी बेचैनी किस तरीके से है और क्यों है। क्या इंडिया गठबंधन के नेता जिस तरीके से सीटों को, सीटों के मामले पर अभी मथापच्ची कर रहे हैं, वो आपस में उलझे हुए हैं, तो दूसरे तरफ BJP भी कम परेशान नहीं है। तेज के पास चलते हैं, तेज बताएंगे कि आखिरकार दिल्ली में क्या कुछ हो रहा था। तेज, दिल्ली में सीट बंटवारे को लेकर upendra kushwaha, chirag paswan और जीतन राम मांझी दिल्ली में मौजूद हैं, BJP के कई नेताओं से मुलाकात हुई, क्या फॉर्मूला है सीटों को लेकर?
देखिए गणेश, मैं पहले बता दूं कि दिल्ली में यहाँ दही चूड़ा भोज आपको याद होगा कि चिराग के यहाँ आवास पे हुआ था।
बिल्कुल चिराग के यहाँ जो हुआ तो उसमें तमाम नेता दिखे थे।
उसके बाद अगले ही दिन जो है upendra kushwaha, chirag paswan और जीतन राम मांझी की एक साथ एक तस्वीर आई थी। यह तस्वीर दिल्ली से निकल कर आई थी और कहा जा रहा था कि nitish kumar nda में साथ आएंगे। इसको लेकर जो है थोड़ा उथल पुथल मचा हुआ है इन छोटे सहयोगियों के बीच। लेकिन अब जो खबर निकल कर सामने आई है वो उसके मुताबिक यह बताया जा रहा है कि BJP के दो कद्दावर नेता जो हैं उनकी मुलाकात इन नेताओं के साथ हुई है और इन नेताओं के सामने जो है जीतन राम मांझी, upendra kushwaha और जो है लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan ने अपनी बातों को रखी है और बताया है कि उनका इस बार क्या कुछ प्लान है और क्या इस प्लान पे BJP तैयार है कि नहीं है, क्या जो उनका डिमांड है वो BJP पूरा करेगी या नहीं करेगी और BJP आला कमान की तरफ से उनके लिए क्या मैसेज दिया गया है। इन तमाम चीज़ों को लेकर देर रात चर्चा हुई है और चर्चा के बाद जो बातें छनकर निकलकर सामने आई है उसके अनुसार जो सूत्र बताते हैं उनका कहना है कि इस बार जो मीटिंग हुई है उसमें कहा गया है कि chirag paswan ने सबसे पहले बोला कि देखिए 2014 और 2019 की तरह मुझे इस बार भी छः सीट चाहिए।
लोकसभा चुनाव मतलब 2024 में जो लोकसभा चुनाव होगा, अगले कुछ महीनों में इसका ऐलान किया जाएगा। तो रामविलास का कहना था कि हमें, रामविलास पासवान के बेटे चिराग पासवान का कहना था कि हमें छः सीट चाहिए। लेकिन जब बड़े नेताओं के साथ उनकी भाजपा के नेताओं के साथ बात हुई तो उन्होंने कहा कि देखिए
मतलब बिहार में सहयोगी दलों से बातचीत करने की जिम्मेवारी BJP में दो नेताओं को प्रमुखता से दी गई है और कई बार ये नेता दिखे भी हैं।
हम्म। जी बिल्कुल।
सबसे पहले नित्यानंद राय और भूपेंद्र यादव को। नित्यानंद राय कई बार पटना भी पहुंचे, चिराग पासवान के घर जाकर मुलाकात कर पाए कर किए हुए हैं, upendra kushwaha के घर जाकर उन्होंने बातचीत की, जीतन राम मांझी से बातचीत की। तो ऐसे नेताओं को BJP ने इन नेताओं के साथ शुरुआती बातचीत करने के लिए, इनका पक्ष जानने के लिए और इनको समझाने की जिम्मेवारी दी हुई है।
जी, तो जो बातें निकल कर सामने आई उसमें कहा छः सीट, तो लेकिन इन दोनों नेताओं ने कहा कि देखिए फिलहाल आप हम तीन सीट पे चुनाव लड़िए और बात के बाद देखी जाएगी, फिलहाल आप तीन सीट पे चुनाव लड़ने की तैयारी करें। और लेकिन बात हो जाती है फिर तीन सीट की जब बात आई तो चिराग पासवान ने कहा कि ठीक है हम तीन सीट पे चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन हाजीपुर सीट हमें भी चाहिए। तो अब समस्या यहाँ उत्पन्न हो गई गणेश की हाजीपुर सीट वर्तमान में आपको भी मालूम होगा, हमारे दर्शकों को भी मालूम होगा कि पशुपति पारस के पास है। ऐसे में पशुपति पारस का पत्ता काट कर चिराग पासवान को वहाँ सीट देना थोड़ा सा माथा पेची का हो गया। और जिस तरह से आपको मालूम होगा कि पशुपति पारस भी छः सीट का डिमांड कर चुके हैं, उनका भी कहना है कि हमें छः सीट चाहिए। तो अब उनके पास जब बात पहुंची तो टेलीफोनिक, जो सूत्र बताते हैं कि उनसे टेलीफोनिक बातचीत की गई, उन्होंने उनसे पूछा गया कि आपका क्या इस बार नज़रिया है, तो उन्होंने छः सीट का दावा पेश किया। लेकिन उन्हें भी यह कहा गया कि आपको जो है दो सीट लोकसभा का और एक सीट राज्यसभा का। गणेश सबसे बड़ी बात है उनको बोला गया कि एक सीट आपको राज्यसभा का दिया जाएगा, आप एक राज्यसभा सीट ले लीजिए, दो लोकसभा सीट ले लीजिए, यानी तीन सीट आपको दिया जाएगा। दो सीट पे मतलब पशुपति पारस और उनके बेटे जो हैं वो चुनाव लड़ेंगे और एक सीट या फिर हो सकता है किसी अन्य उम्मीदवार को चुनाव लड़ाया जाए। हो सकता है कि ऐसा मैं संभावना जताया जा रहा है कि पशुपति पार, पारस को इस बार जो है हाजीपुर से पत्ता काटकर राज्यसभा भेजा जा सकता है और हाजीपुर सीट पे चिराग पासवान जो हैं वो चुनाव लड़ सकते हैं, या चिराग पासवान के जो करीबी हैं, बेहद करीबी माने जाते हैं, वह वो वो सीट मतलब वो सीट चिराग के खाते में
वो सीट चिराग के खाते में जा सकती है। जीतन राम मांझी और upendra kushwaha को लेकर क्या कुछ बातचीत हुई?
जी देखिए अब, अब बात आती है upendra kushwaha को, हाल ही में एनडीए में आए हैं, तो upendra kushwaha की तरफ से जो दावा पेश किया गया उसमें कहा गया है गणेश की बता दें आपको, upendra kushwaha ने कहा कि हमें फिलहाल चार सीट पे अपनी दावेदारी पेश की। उन्होंने बोला कि हमें काराकट, जहानाबाद, सीतामढ़ी, झांझ झांझपुर या सुपौल में से कोई, झंझारपुर या सुपौल में से कोई एक सीट हमें दिया जाए।
झंझारपुर।
लेकिन उनकी बात सुनने के बाद जो ये दोनों नेता थे उन्होंने कहा कि आपको दो सीट दिया जाएगा, आप ये तय करें कि आप किन दो सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, आपको चार सीट देने पर फिलहाल विचार नहीं किया जा सकता, आप नए नए आए हैं, आपको पिछली बार भी जब हम हमारे साथ थे तो तीन सीट दिया गया था, लेकिन इस बार अभी नए नए आए हैं, अभी पार्टी की रणनीति को समझना है और लोकसभा चुनाव सिर पे है, तो इतनी जल्दी में आप मांझी को लेकर भी मांझी को कहा गया कि मांझी ने भी बोला कि हमें भाई दो सीट चाहिए, लेकिन मांझी जब दो सीट का दावा कर रहे थे तो उनके, उनको कहा गया कि आपको गया लोकसभा सीट दिया जाएगा और आप दूसरी सीट की जो मांग कर रहे हैं उसके जगह पे मतलब आपको खुद को मतलब जीतन राम मांझी को राज्यसभा भेजने की बात हुई कि आपको राज्यसभा भेजा जाएगा।
मांझी को लेकर क्या कुछ हुआ?
यानी एक जो है पशुपति पारस, दूसरे जीतन राम मांझी, इन दोनों नेताओं को BJP राज्यसभा भेज सकती है, बाकी मांझी को एक सीट लोकसभा में दे सकती है।
जीतन मांझी राज्यसभा,
और इस।
बहुत बहुत धन्यवाद तेज। तो सीधे तौर पर BJP में भी कमोबेश स्थिति वैसी ही है और सभी नेताओं को लेकर BJP भी टटोल रही है। जीतन मांझी, उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान, पशुपति पारस के साथ साथ मुकेश सहनी के ऊपर भी भाजपा के नेता डोरे डाल रहे हैं और उनको लुभाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अब सवाल यह है कि अगर चिराग पासवान जब उनकी पूरी पार्टी और परिवार एक साथ था, तब 2014 और 2019 के चुनाव में BJP ने छह सीटें दी थी, एक राज्यसभा की सीटें दी थी। वही फॉर्मूला इस बार भी लगाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन दो टुकड़े में बांट के। उपेंद्र कुशवाहा को तीन सीटें दी गई थी, लेकिन विधानसभा में बेहतर प्रदर्शन नहीं करना, BJP के साथ छोड़ के जाना और अब वापस BJP के साथ आने का खमियाजा उपेंद्र कुशवाहा को भुगतना पड़ रहा है कि BJP उनको तीन सीटों के जगह पर, क्योंकि 2014 के चुनाव में उपेंद्र कुशवाहा को तीन सीटें दी गई थी, लेकिन अब उपेंद्र कुशवाहा को दो सीटों का प्रस्ताव दिया गया है। जीतन मांझी को भी एक सीटों का प्रस्ताव दिया गया, कहा गया कि आप खुद लड़िए या बेटे को लड़वाइए। गया जो सुरक्षित सीट है, फिलहाल वहां से BJP के सांसद हैं, उस सीट पर जीतन मांझी ने 2019 का चुनाव लड़ा था, लेकिन वो चुनाव हार गए थे। अब एक बार फिर से वो सीट BJP उनको देने के लिए तैयार हो गई है, एक सीट राज्यसभा की। अब वो भी जीतन राम मांझी की मर्जी पर है कि उस सीट से कौन राज्यसभा जाएगा। फिलहाल यह प्रस्ताव है और इसकी चर्चा है, ना इस पर आधिकारिक मुहर लगी है और ना ही इस पर कोई बात बनी है। सभी नेताओं के पहली परामर्श के बाद यह राय लिया गया है और इस राय को BJP के तमाम जो नेता हैं वो आला कमान को भेजेंगे। और ये जो नेता हैं, जो बिहार के नेता हैं, जो क्षेत्रीय दल में हैं, चाहे वो चिराग पासवान हो, पशुपति पारस हो, उपेंद्र कुशवाहा हो, जीतन राम मांझी हो या फिर मुकेश सहनी, ये सभी अपने लिए बेहतर प्रयास के साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा सीटों का दबाव देने की कोशिश में है। बात नहीं बनती है तो गठबंधन का कई रास्ता खुला हुआ है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.